हेलो फ्रेंड्स मैं शिखा आप सबी का इस वीडियो पे स्वागत करती हूँ आज हम गुज़राती डिश्ठो क्ला बनाएंगे ठोकला बनाने के लिए सबसे पहले एक बाउल में एक कपे सन्थ स्वादनो सर नमक आधी चम्मच हल्दी पाउडर एक बड़ा चम्मच चीनी एक बड़ा चम्मच ते और एक चम्मच नीबू का रस्ट डाल कर सबी को अच्छे से मिला लेंगे अब इसमें पानी डालेंगे आप पानी की जगए इसमें धाई भी डाल सकते हैं हम पानी थोड़ा थोड़ा घर कर ही डालेंगे देखी हमें बैटर को इतना ही गाड़ा रखना है अब इसे ढखकर पाश्मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे पाश्मिनट हो चुकी है अब हम कड़ाई करम करेंगे अब कड़ाई में पानी डालेंगे और एक स्टेंड रखेंगे पानी को अच्छे से उबलने देंगे अब एक प्लेट लेंगे और उसे ओईल से ग्रीस कर लेंगे प्लेट को चारो तरफ से अच्छे से ग्रीस करेंगे अब हम बैटर को एक बार और चला लेंगे अब इसमें एक चमच इनो डालेंगे और डालते ही अच्छे से मिला लेंगे अब बैटर को प्लेट में निकाल लेंगे पानी भी उबल चुका है अब डेट को कड़ाई में रख देंगे और डगकर दस से पंद्रा मिट के लिए स्टीम होने देंगे स्टीम होने के बाद यह अच्छे से फूल जाएगा दस से पंद्रा मिट हो चुकी है अब इसे खोल कर देख लेते हैं अब इक चाकू लेंगे और से ढोक लेंगे अंदर डाल कर देखेंगे बेखिया चाकू पर बिल्कुल भी चपचपाहाट नहीं है इसका मतलब भी तयार है अगर चाकू पर थोड़ी सी भी चपचपाहाट होती तो हम इसे डगकर फिर से स्टीम होने देते अब गैस बंद कर देंगे और इसे साइट से थंड़ा होने के लिए रख देंगे अब इसका तड़का तयार करेंगे इसके लिए तड़का पैन लेंगे और उसे गरम करेंगे अब इसमें दो चमस देल डालेंगे अब इसमें एक चमस राई साथ से आठ करी पत्ता और दो हरी मिर्श रा लेंगे हरी मिर्श को इस तरीकिसे बीच में से काट लेंगे अब इसे थोड़ा हिला लेंगे जिससे सारी चीज़े अच्छी जफ्राय हो जाए अब इसमें पानी और एक चमत चीज़े डालेंगे और इसे अच्छी से उबलने देंगे देखिए इसमें अच्छा से उबल आ चुका है अब गैस बंद कर देंगे अब ढोगला और तड़के दोनों को अच्छी से ठंडा होने देंगे और फिर ढोगला तयार करेंगे देखिए प्ले ठंडी हो चुकी है और दड़का भी ठंडा हो चुका है अब हम ढोगले को पीचिस में काट लेंगे दूसरी साइट से भी काट लेंगे अब हम तड़के को ढोगले के उपर डाल देंगे हम एक साइट पूरा तड़का नहीं डालेंगे थोड़ा थोड़ा करकर ही डालेंगे अब ढोगले पर कुछ कटा हुआ हरा धनिया और किसा हुआ नारियल डालेंगे अब ढोगले को एक पेट में निकाल लेंगे डोगला बनकर तैयार है ये एक तब मार्केट जैसा ही बना है और ये काफी सॉफ्ट भी बना है ध्यान रदम दड़के को अच्छी से ठंडा होने देंगे अगर आप जल्द बाजी में गरम दड़का ही डोगला पर डाल देंगे तो डोगला खराब हुचाएगा और डोगला हलुआ जैसा बन जाएगा उसकी कोई शेप ही नहीं रहेगी इसलिए हम दड़के को अच्छी से ठंडा होने देंगे और फिर उसे ढोखले पर डाल देंगे अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राब करना ना पूले मिलते है निक्स वीडियो में